हिंदू मुस्लिम कौमी एकता तहसील वहाद जिला आग्रा में धूमधाम से मनाया गया सबेरान मुसलिम भायों ने सारी राग जाकर देश के लिए मांगी अमन और चैन की दुआ वहीं पुलवामों में सहीदू सेनिकों के लिए भी अल्ला से दुआ मांगी गई कहा अल्ला उनको जन्नत अदा करे वहीं हमारे संबादाता लबकुस्री वास्तव ने की इस मौके पर खास बात चे आज ये जो सजाबट है आपकी मस्जिद पर क्या तवहर है आपका जी आज तुआ शबय बरात है ये वो रात है जो साल में एक बराती है इसमें हम लोग आमन और स्कुन की दुआइं करते हैं और अल्लाह को राज़ी करने के लिए हम इबाद करते हैं और नमाज़े पढ़ते हैं और जहां तक के हम एक दूसरे से मिल मुहबत और अमन और सुकून के लिए हर वक्त दौा करते रहते हैं और आज पुरी रात अल्ला को राजी करने के लिए दौाएं करेंगे यह और रातों की तरह से यह अफजल आला और रात है जो कि साल में एक ही बार आती है जिसे शब कदर और शब बरात कहा जाता है इस खुशी के मौके पर आप लोग सब समलित होते हैं क्या हिंदू भाईयों को भी समलित करते हैं आप जी यह तो सब का ही तोहर एक तरह से देखा जाए हमाई लिए ना हिंदू ना मुसलिम कोई नहीं है सब बरावर ही हैं सब हमाई साथ में सब को उटना बैठना है और एक साथ ही रहते हैं यह नहीं कि हिंदू या मुसलिम ऐसा कुछ बात नहीं है सब इसमें सब इगटे साज रहते हैं और सब एक सब उटते बैठते हैं यह सब के लिए हैं शबसित करें लुड़ायां बनाते हैं, तो इसमें तो मिठाई एक ऐसी चीज है, उसमें कि हिंदू का मिसल्वाइगर दोस्ति किसी से, किसी को भी खिला सकते हैं, मुहबत के साथ, इसमें कोई ऐसी नहीं होती, बलके मुहबत ही चाहेते हैं, इस रात को अभी कि मुहबत ही काइम रहे, और के भविश्की बात हो ये लोग हमेशा बहुत अच्छा सोचते हैं टाइम सेटीन के लिए लबकुष श्रीवास्ता हो सतीस रावत के साथ